दोस्तों, आज gardening से रिलेटेड एक बहुत ही कॉमन चीज़ cocopeat के बारे में जो है जानकारी देने वाली हूँ। मैं अपने ज़्यादातर जब भी potting mix रेडी करती हूँ तो उसमें cocopeat जो है ऐड करती हूँ। तो cocopeat kya hai और क्यों हम इसे यूज़ करें और पैसा इस पर क्यों लगाएँ, तो इसी के लिए आज का टॉपिक से। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। उससे पहले नमस्कार दोस्तों, मैं आपकी दोस्त प्रिया आपके ही channel DIY Thing's with Priya में आपका स्वागत करती हूँ। आज कुछ एक ऐसे सवाल जैसे cocopeat kya hai, cocopeat का यूज़ कैसे होता है या उपयोग हम क्यों करें, इससे हमारे पौधे को क्या फ़ायदा मिलता है या इसे कैसे यूज़ में ले सकते हैं, तो चलिए बताते हैं इसके सभी चीज़ों के बारे में। दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन अगर मैं बोलूँ कि cocopeat kya hai, क्योंकि यही सबके दिमाग में आता है कि cocopeat kya hai, तो ये नारियल का जो छिलका होता है उसके जो डस्ट या चूरा होता है वही cocopeat होता है। और इसे जो है काफ़ी अच्छे से जो है काफ़ी दिनों तक जो है नारियल के छिलके को पानी में भिगोया भिगो के रखा जाता है और उसके बाद में ही जो है इसका चूरा निकाल कर और जो है हमें वो ब्लॉक के रूप में मिलता है। मार्केट में हम cocopeat के जो ब्लॉक खरीदने में मिलते हैं वो अच्छे से डिकम्पोस्ट जो है किए हुए ही होते हैं, इसीलिए जो है हमारे plant को ये किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। लेकिन हम अगर घर पे cocopeat बनाने जाएंगे तो उसका प्रोसेस काफ़ी लंबा हो जाता है, इसीलिए मैं ज़्यादातर जो है ख़रीद कर ही जो है यूज़ में लेती हूँ। अब दोस्तों देखिए आपके सामने जो रखा हुआ है ये cocopeat के ब्लॉक है और ये जो है इसी तरह से ही आता है मार्केट में। आपको इसके डस्ट पाउडर भी अलग से मिल जाएगा, बोरे में अगर आप ख़रीदना चाहें तो वैसे भी मिलता है। लेकिन इसमें जो है फाइव के जी जितना ब्लॉक रहता है, एक के जी का भी रहता है, दो किलो का भी रहता है, जैसा भी आप ख़रीदना चाहें ऑनलाइन भी बहुत ही इजीली ये अवेलेबल हो जाता है। तो आपको जितना मतलब इसमें पानी सोखता है उतना आपको इसमें पानी जो है ऐड करना पड़ता है। जैसे अगर आपने एक, एक किलो का अगर मान लीजिए आपने cocopeat का ब्लॉक लिया है तो मिनिमम उसको जो है पाँच गुना आपको उसमें पानी देना पड़ेगा। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि और भी पानी उसमें सोख रहा है तो आप बिल्कुल उसमें और पानी भी डाल सकते हैं। काफ़ी लोग बोलते हैं कि cocopeat को अच्छे से वॉश करके और उसके बाद में यूज़ करना चाहिए, लेकिन मैं जो है इसे अच्छे से पानी में डिप करने के बाद में भी जो है सभी तरह के यूज़ करके देख चुकी हूँ, मेरे plant को किसी भी तरह का नुकसान इससे नहीं पहुँचा है। तो आप बिल्कुल इसको जो है अच्छे से गीला करने के बाद में उस cocopeat को आप जो है यूज़ में ले सकते हैं। दोस्तों नॉर्मली तो मैं जो है potting mix बनाती हूँ तो उसमें cocopeat ऐड करती हूँ, लेकिन अगर आप soil अगर आपको कहीं भी अवेलेबल, काफ़ी ऐसी जगह है जहाँ पर मिट्टी नहीं मिल पाती है तो उन जगह पर अगर cocopeat के अंदर आप Compost और नीम की खली ऐड करने के बाद में किसी भी plant को लगाना चाहे तो उसमें जो है लगा सकते हैं और बहुत ही अच्छे से cocopeat में जो आपका plant ग्रो हो जाता है। दोस्तों अब बात करते हैं कि हमें cocopeat जो हम plant में यूज़ करते हैं तो उससे क्या-क्या बेनिफिट मिलता है। दोस्तों cocopeat के फ़ायदे बहुत ज़्यादा है हमारे plant के लिए। जब हम potting mix के अंदर 30% या 40% भी अगर cocopeat मिक्स करते हैं या आप 80% तक भी जो अगर cocopeat मिक्स कर रहे हैं तब भी आपके plant को बहुत अच्छा ही रहता है। cocopeat मिलाने का फ़ायदा ये होता है कि हमारी जो मिट्टी बनी है या potting mix बनी है वो बिल्कुल भी टाइट नहीं रहता, तो रूट्स बहुत अच्छे से जो है फैल पाता है। cocopeat में जब हम किसी भी plant को रिपोर्ट करते हैं दोस्तों तो हमारा जो plant है उसमें हमें रोज़ जो है पानी देने की ज़रूरत नहीं होती है, मतलब डेली वाटरिंग करने की ज़रूरत नहीं होती है। जब आपको लगे कि मिट्टी सूख रही है या तभी जो है हमें उसमें पानी देना चाहिए, क्योंकि जो cocopeat है उसमें बहुत अच्छे से मॉइस्चर जो है रहता है अंदर। हमें ऊपर से सूखा लगेगा तब भी अंदर जो है हल्का नमी रहता है, तो plant एकदम से जो है मुरझा नहीं जाता। जो नॉर्मल हम सैंड या soil में जब हम रिपोर्ट करते हैं तो ये प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन रहता है और हमें डेली जो है उसको पानी देना पड़ता है plant को। एक चीज़ और होती है कि एक्स्ट्रा जो वाटर होता है वो भी ड्रेन कर देता है और जितना वो अंदर मेंटेन रख सकता है cocopeat मॉइस्चर को उतना पानी वो सोखा हुआ सोख के रखता है अपने अंदर। तो plant को ना तो वो शौक में जाता है गर्मी के दिनों में और ना ही उसमें ओवर वाटरिंग होती है, तो plant काफ़ी हेल्दी रहता है। इन सब के अलावा दोस्तों cocopeat खुद ही एक जो है कई पोषक तत्व इसमें मौजूद होते हैं, जैसे nitrogen, potassium, phosphorus, magnesium, copper, zinc, ये सारी चीज़ें जो है प्लांट्स के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। और दोस्तों cocopeat में जो है मिट्टी का जो पीएच लेवल है वो जितना हमारे plant को ज़रूरी होता है वो भी अच्छा रहता है। जैसे 5.7 से लेकर 6.5 तक जो हमारे plant के लिए सही रहता है, तो वो plant की ग्रोथ भी बहुत अच्छा रहता है। इसके मिट्टी में cocopeat मिलाने से दोस्तों किसी भी तरह की बीमारी जो soil से होती है वो चीज़ें नहीं होती है और खरपतवार या वीड्स भी काफ़ी जो है उसकी भी पैदावार जो है साइड में कम होती है, जिससे जितना भी हम हमारे plant को खाद वगैरह देते हैं वो हमारे जो plant है उसी को ही मिलता है। और दोस्तों ये जो है पूरी तरह से cocopeat जो है ऑर्गेनिक है और जैविक पदार्थ से ही बना हुआ है, क्योंकि ये नारियल के छिलके से ही के डस्ट से ही बनता है। तो हमारे जो पर्यावरण हो गया, plant हो गया या हमारे हाथों के लिए, क्योंकि हम सारा काम हाथों से ही करते हैं plant के लिए, तो सभी चीज़ों के लिए ये अच्छा ही है। cocopeat में सभी तरह के न्यूट्रिशन होने के लिए दोस्तों इसमें ज़्यादा खाद मिलाने की भी ज़रूरत नहीं होती है। दोस्तों आप इसमें किसी भी तरह की cuttings भी बहुत ही इजीली ग्रो कर सकते हैं और उसका रिजल्ट भी आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा, क्योंकि मैंने अपने काफ़ी वीडियोज़ में cocopeat का जो है cuttings लगाने के लिए यूज़ में लिया है।
और मुझे बहुत अच्छा रिज़ल्ट भी मिला है और मैंने आपके साथ इन सब चीज़ों को शेयर भी किया है। आप देख सकते हैं आपके सामने ही जो है गुड़हल की कटिंग जो है बिल्कुल सिर्फ और सिर्फ cocopeat में ही ग्रो किया हुआ है और इसका रिज़ल्ट भी जो है बहुत ही अच्छा है। आप इसमें सीडलिंग भी कर सकते हैं। सीडलिंग के लिए आपको इसमें कुछ भी मिलाने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। आप सिर्फ और सिर्फ cocopeat के अंदर ही जो है सिर्फ कोई भी सीड्स अगर आप ग्रो कर रहे हैं उसे छिड़क देंगे तो आपके जो है बहुत अच्छे से जो है ये ग्रोथ हो जाती है plant के जो सीड्स है उसकी। दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने जो फ्रेंच मैरीगोल्ड के सीड्स जो cocopeat में ग्रो किया है वो बहुत ही अच्छा रिजल्ट उसका निकला है और सभी plant लगभग जो है जर्मिनेट हैं। दोस्तों एक और यूज़ हम जो कर सकते हैं cocopeat का, अगर गर्मी के सीज़न में जो है plant के soil जो है बहुत ही ज़्यादा सूख जाते हैं और मॉइस्चर नहीं रहता है तो इसमें से आप जो है plant की जो है मल्चिंग भी कर सकते हैं। आप जो है ऊपर कम से कम एक इंच या डेढ़ इंच जितना अगर cocopeat की लेयर्स बिछा देंगे तो आपका जो soil है वो अच्छे से जो है ड्राई नहीं होगा। तो गर्मी के दिनों में आपके जो plant की जो soil है वो सूखेगी नहीं और plant भी हेल्दी रहेगा। और दोस्तों इसे ख़रीद कहाँ से सकते हैं आप cocopeat को, तो ऑनलाइन ये बहुत ही आसानी से मिल जाता है और जो है आपके आसपास के किसी भी नर्सरी में भी आप इसे जो है ख़रीद सकते हैं। दोस्तों अगर आपको आज का मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए आपको बेल बटन पर भी प्रेस करना पड़ेगा। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कुछ पूछना है या कुछ बताना है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर पूछ सकते हैं या बता सकते हैं। दोस्तों अगर आप मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक में फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ, तो वहाँ से आप जाकर मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching दोस्तों, मिलते हैं ऐसे ही किसी नई वीडियो के साथ।